नमस्कार दोस्तों बोल्सकाई में आपका स्वागत है बॉलिवूड एक्ट्रसेस सुन्दर और स्टाइलिस्ट लुक के लिए क्या नहीं करती प्लास्टिक सर्जरी जैसे बड़े ओपरेशन तो बॉलिवूड सेलिबर्टीस के लिए आम बाते हैं अपने लुक्स को हर एंगल से परफेक्ट बनाने के लिए एक्ट्रसेस छोटी बड़ी सर्जरी करवाती रहती है लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इसका सर उल्टा पड़ जाता है लेकिन कुछ एक्टरसेज ऐसी हैं जिन्होंने सर्जरी के बाद भी अपने सुन्दर ताब बरकरार रखी कौन हैं ऐसी एक्टरसेज आईए जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं शिल्पा शेटी की अपने फिटनेस से लोगों का दिल जीतने वाली शिल्पा शेटी भी इस से दूर नहीं है शुरुआती दिनों में भी शिल्पा बेहद सुन्दर दिखती थी लेकिन उन्होंने अपने नाक की सरजरी करवाई भी शिल्पा शेटी अपनी सुन्दरता परकरार रख पाई है अब बात करते हैं मिस वर्ल का खेताब जी चुकी देसी गर्ल प्रियंका चोपडा की प्रियंका चोपडा ने अपनी नाक की प्लास्टिक सरजरी करवाई थी उन्हें उम्मीद थी कि इसके बाद उनकी नाक और आकरशक दिखेगी लेकिन सरजरी सफल होने के बावजूद फैंस को ये बदलाव कुछ खास पसम नहीं आया था लेकिन कुछ वक्त बीतने के बाद प्रियंका ने फिर से खुद को बदल लिया प्रियंका की हालिया फोटोज और वीडियोज में प्रियंका बेहद ही खुबसूरत नजर आती है प्रियंका चोपड़ा भी सरजरी के बाद अपनी सुंदर्ता बरकरार रखने में कामयाब हुई अब बात करते हैं अनुषका शर्मा की अपनी पहली बॉलिवुड फिल्म में शारुखान के साथ अनुषका बेहद प्यारी, मासूम और नैचरल दिख रही थी उन्होंने अपने होट और जॉल लाइन को टाइट करवाने के लिए सरजरी करवाई थी लेकिन कुछ लोगों को लगने लगा कि उनके चेहरे से मासूमियत कहीं आयपसी हो गई है लेकिन इसके बावजूद अनुषका शर्मा अपनी खुबसूरती को बरकरार रखने में कामयाब हुई उनकी हालेया फोटोज और वीडियो से उनने देखकर लगता है कि वो बेहद ही खुबसूरत लग रही हो अब बात करते हैं साउट सिनेमा से लेकर बॉलिवुड तक धमाल मचाने वाली शुरूती हसन की शुरूती हसन ने भी सरजरी करवाई लेकिन ये फैंस को पसंद नहीं आई उन्होंने अपने होट और नाक की सरजरी करवाई जिसके बाद शुरूती को लोग को पहचान नहीं पा रहे थे यकीनन उनका चेहरा पूरी तरह बदल गया था लेकिन आज की समय की बात करें तो शुरूती को चाहने वालों की कमी नहीं है शुरूती के कई फैंस हैं जो उनके इस लुक को काफी पसंद करते हैं वो अपने फिटनेस वीडियोज इंस्टाग्राम पर भी शेयर करती रहती है इस लिस्ट में कंगना रनौत का भी नाम शामिल है बॉलिवुट की कुईन कंगना रनौत भी इस स्टेज से होकर गुजर चुकी है उन्होंने अपने होटों से लेकर पलक, ब्रेस्ट और जॉलाइन तक ही सरजरी करवाई जिसके बाद वो बेहद ही खुबसूरत लगती है हालिया में आई उनकी तस्वीरे और वीडियोज को देखकर लोग उन्हें लुक्स के मामले में काफी पसंद करते हैं तो सरजरी के बाद भी कंगनार नौत अपनी खुबसूरती को बरकरार रखने में कामियाब हुई तो ये थी वो एक्ट्रेसेज जो प्लास्टिक सरजरी कराने के बाद भी बेहद ही खुबसूरत लगती है आपका क्या कहना है इस बारे में कॉमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें